नमस्तकार ससी लाइप इस्टाइल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूई एक ऐसी रेस्पी जिसे बनाना बहुत ही आसान है आपको जब भी भूंक लगे आप जट्टर बना के खा सकते हैं बहुत ही टेश्टी है और बच्चों के टिफिन के लिए तो बहुत ही अच्छी रेस्ती है इस पेसल गर्मियों के लिए बहुत ही फायदे मन है तो देर ना करते हुए चलेए फ्रन्स इसे बनाना श्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल पुदेने की पत्तियां लेंगे और आधा बाउल धनिया की पत्ति लेंगे जितना हम पुदेने की पत्ति लेंगे उसी का हाफ हमको धनिया की पत्ति लेना है अब हम इसमें डालेंगे चार पांच कली लेसुन, दो से तीन कटी भी हैरी मेंच, और अब डालेंगे एक इंच लग भगे अधरक का टुकड़ा, और अब डालेंगे एक मीडियम साइट का प्याल, वो हमने इस तरह से बड़े टुकड़ों में काट लिया है, और डालेंगे पांच बड़े चमाची है, सूखा नारियल, यह जरूर डालें, इससे इस कटे से इसमें बहुत अच्छा आता है, आपके घर में नारियल गोला है, तो आप इस तरह से कट्लू कस करके डाल सकते हैं, या मार्केट का नारियल बुरादा भी आप डाल सकते हैं, और हम डालें दो बड़े चमाच तेल, तेल गरम हो गया है, इसमें डालेंगे एक चमाच जीरा, तेज पार, और जो पुलावे मसाले डालते हैं, बड़ी लैची, छोटी लैची, काली मीर्च, लाओं, तो मसालों को हम डालके एग बात फुच्छे से चला देंगे, यह देखिए मसाले ह हमारे भून गये हैं, और अब इसमें डालेंगे मीडियम साइज का लच्छे दार कटा हुआ एक प्याज, और थोड़ी देर के लिए हलका सा भून लेंगे, यह देखिए प्याज हमारे हलके से भूने हैं, इनका कलर ना चेंज होने पाए, अब इसमें हम डालेंगे आठ से एक बारी कटा हुआ चामाटर, और गेस की फ्रेम को मीडियम रखेंगे, और लगातार चलाते हुए टेमाटर को हम थोड़ी देर के लिए भूलेंगे, टेमाटर को हम हमें धो से दीन मिनट तक भूनना है, तक छे कल लिए, दोला हमारे हमारे हla aterial, छोड़ दिया है, जर उ यहां पर आ tightening एक चूटा चम्मच ङरत मसालस का सवकster करते हैं Mikroya को पुआ को Haniरा यहां भी सभ़ीं सरान वर और हम आना सब्लाव सक democratic act कि झालेंगे रंड़न पष्वास कि इसे हम लगातार चलाते हुए हमने हरी मिज डाली है इसलिए हम दालोईट को इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं यह देखे हमारा मसाल अच्छे से भून रहा है लेकिन बीच बीच में आप इसे चलाती रहे हैं नहीं प्यों नीचे तले में लग सकता है देखें फ्रंस एक इतना अच्छा लग रहा है देखने में और यह खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चमत नमक आप टेस्ट के हिसाब से और अंदास से डालें नमक डालकर एक बार हम इसे अच्छे से मिला देंगे यह देखें आप देख सकते हैं मसाले हमारे भून गया है मसालों में पेल इसको भूनने में चार मिनट लगे हैं अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी चावल यह चावल हमने पहले से ही धोके रखिया था और यह बासमती चावल है बासमती चावल से यह वाथी टेस्टी बनता है चावल डालकर इसे हम बहुत ही हलके हास्ते इस तरह से मिलाएंगे अब इसमें हम डालेंगे पानी जिस कटोरी से हम ने चावल लिया था उसी कटोरी से हम गतोरी पानी डालेंगे यह बूसरी कटोरी है इस तरह से अगर आप बनाएंगे एक और दो करे सो लेके तो आपके पुलाओ बहुत ही अच्छे बनेंगे अभी नहीं हम एक बार फिर इस तरह से मिला देंगे और लिड लगा कर इसे हम दो विसल आने तक पकाएंगे गैस की फ्रेम को हम मीडियम कर देंगे दो विसल आने के बार लिड को लेंगे तीर हमेरा मिंट पुलाओ बनकर त्यार हो गया है अब इसे हम रहे हाथों से इस तरह से चला के एक बाल में ट्रांसपर कर लेंगे आप देख सकते हैं कितना खिला-खिला ये पुलाओ हमारा बनकर त्यार होगा है आप इसे रायतेया दहिके साथ सरू कर सकते हैं फ्रेंड्स आप भी इसे एक बार जरूर ट्राइब करिएगा आपको बहुत ही पसंद आने वाली रेस्पी है आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है प्लीज लाइक और ज्यादर ज्यादर शेयर करिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को भी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो प् वीडियो देखने के लिए धन्यवा फिर मिलेंगे आपको अगली वीडियो के साथ